वेल ये देखी आपने अनंद अमबानी और रादी का मर्चेंट की प्री वेडिंग फेस्टिव की जलक। दरसल कल इस प्री वेडिंग फंक्शन्स का आकरी दिन था जहां महा आर्थी से लेकर हस्ताक्षर तक कई रसमें की गए। वेल इस इवेंट पर होने वाली दुलहन रादी का मर्चेंट का शाही अंदाज में वेलकम हुआ। यही नहीं अनंद ने भी यहां भावी और बहन के साथ क्रेंड एंट्री ली। इस दोरान रादीका का खुब सूरत डांस भी देखने को मिला। महमानों ने आती देते हुए रादीका का वेलकम किया। इस इवेंट पर अंबानी फैमली से लेकर तमाम महमानों को टरडिशनर अटायर पहने देखा गया। वही इस दोरान इमोशनल हुए ससू को गले लगाते दिखे अनंत अंबानी। लुक की बात करें तो सभी अंबानी लेडिस इस बार भी स्टनिंग फैशन स्टेटमेंट देती हुई नजर आई। जहां नीता अंबानी ने सिल्वर कलर की हैंड लूम कांजी वरम चाड़ी पहनी और डायमेंड नेकलिस के साथ उन्होंने अपनी लुक को कम्प्लीट किया। वैल नीता मबानी के इस नेकलिस की बात करें तो रिपोर्स की माने तो इसकी कीमत लगभग 400 से 500 करोड तक की बताई जा रही है। वही इशा मबानी भी इस इवेंट पर मानीता मबानी के स पहना और लुक को कम्प्लीट करने के लिए उन्होंने कई लेयर डायमेंड जूलरी पहनी। तो चलिए आप भी डाले इन तमाम वीडियो पर एक नज़र। झाले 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 बाले एक अज़र। प्रयों के जानपने के लगब कर दोलम कर दोलम कर दोलम कर दोल्गंग झाल झाल अज्यूट गौन्यूटर्स लीवाइए टॉप्तरश टॉट्स फ्र ट्रीज वेडियर अब्सित वे रहीं टॉट्स, है। झाल रहत्व टॉटेविन अगे, तॉब ध्र टॉट टॉट्सी सिर्ण कर देट। We believe that tonight we hope that you will gather memories that will stay with you forever and pass on to generations to follow. Yes, once in a lifetime comes only once in a lifetime. As the night progresses and you absorb the spaces around you, you will finally reach the main stage, an area where Lord Ganesh is seated in His Majesty. You will witness the union of my darlingsest brother Anand with the most beloved and beautiful Radhika. It will be your blessings they seek as they begin their journey as companions and partners for the rest of their life. There will be other celebrations to follow, but this moment will be etched in their history forever. For the present, please soak in the chants, the trinkles, the bells, the prayers, the swings, the swans, the songs, the saints, the meditators, the calm, the trees, the trees, the plants, and the scented earth. The incense in the vast open sky and try to hear the gods whisper. Base on the The incense in the very open sky and try to open a little while the интерес in their hearts are wide. The incense in the sky is a beautiful ancient city, and the欢, the atmosphere of the Blackhika.